नमस्कार, सुप्रभात। आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर में आप सभी भैया बहनों का स्वागत, अभिनंदन। कक्षा चतुर्थी, विषय गणित, अध्याय दस, आओ भाग करें। आज हम भाग के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करेंगे। यानी आज का हमारा बिंदु है भाग की समझ। किस प्रकार से भाग को हम कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास एक सौ का नोट है, उसको दस व्यक्तियों को बराबर बांटना है, तो हम उन सबको दस दस का एक एक नोट देंगे तो वो दस बराबर भाग हो जाते हैं। इसी प्रकार भाग करने के लिए हमें विभिन्न प्रकार की विधियों से किया जाता है। अब देखते हैं हम, महेंद्र एक भैया है, उसका विद्यालय में जन्मदिन था, तो महेंद्र जन्मदिन पर विद्यालय में टॉफियाँ लेके जाता है, टॉफियों का पैकेट। तो गुरुजी ने पूछा, महेंद्र तुम्हारे जन्मदिन की बधाई, तुम्हारे पास कितनी टॉफियाँ हैं? तो गुरुजी, महेंद्र जवाब देता है, गुरुजी पैकेट में बहत्तर टॉफियाँ हैं और हम कक्षा में अट्ठारह भैया है और इन सबको एक एक कर बांट देता हूं। तो गुरुजी ने बताया, नहीं मैं तुम्हें बांटने का नया तरीका बताता हूं, श्यामपट पर देखो। तो उन्होंने बहत्तर भाग अठारह यानी बहत्तर के अंदर अठारह का भाग दिया, अठारह एकम अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौपन और अठारह चौक बहत्तर। यानी उन्होंने कहा कि आप प्रत्येक भैया को चार चार चॉकलेट बांट सकते हैं। इससे उसको समझ में आया कि भाग विधि से नहीं तो एक एक चॉकलेट बारी बारी से चार बार बांटता, नहीं तो उन्होंने प्रत्येक बच्चे को चार चार चॉकलेट बांटी और महेंद्र बड़ा खुश हुआ। उसको लगा कि ये तो बहुत आसान विधि है जिससे हम सरलता से सीख सकते हैं। इसी प्रकार भाग देने के लिए जिस संख्या का हम पहाड़ा बोलते हैं उसको भाजक बोलते हैं, और जिस संख्या में भाग दिया जाता है वह भाज्य कहलाती है। और भाजक का भाज्य में जितनी बार हम पहाड़ा भाग बोलते हैं वो भागफल कहलाता है, और जो नीचे शेष बचता है वो शेषफल कहलाता है। तो ये भाग के अंदर हमें ध्यान रखने योग्य बात है। अब हम देखते हैं कि एक भाग करके बताया गया है हमारे को, भाग कैसे करें। तो महेंद्र यदि टॉफियों को एक एक बांटता तो उससे बहुत समय लगता है। आओ भाग कैसे करते हैं जाने। 48 वस्तुओं को चार लोगों में बांटना है, यानी 48 वस्तु है उनको चार लोगों को बांटना है, यानी 48 में चार का भाग देना है। तो हम क्या करेंगे, इस प्रकार से संख्या को पहले लिखेंगे 48 और इधर चार भाजक है। अब हमने क्या किया, चार का पाड़ा बोला एक बार, चार एकम चार, और हमने चार के नीचे चार को लिखा और एक बार भागफल में एक बार उतार दिया और चार में चार घटाया शून्य बच गया। अब चार का भाग ज़ीरो में नहीं जाता है तो हमने दूसरा अंक आठ नीचे उतारा और आठ का पाड़ा हम चार का पाड़ा आठ में दो बार बोला तो फिर अन्य नीचे हमने आठ लिखे, चार दुनिया आठ, तो दो भागफल में लिखा। अब आठ में से आठ घटाया ज़ीरो बच गया। इस प्रकार यानी प्रत्येक व्यक्ति को बारह वस्तु मिलेगी। तो हमें चार के पहाड़े में चार एक बार में आता है, चार गुणा एक बराबर चार, एक दहाई में लिखते हैं तथा चार के पहाड़े में आठ इकाई का अंक दो बार में आता है, दो इकाई का अंक में लिखते हैं। अब शेष कुछ नहीं बचा, अर्थात चार लोगों में रखे को बारह बारह वस्तुएँ मिलेगी, यानी चार व्यक्तियों को बारह वस्तुएँ मिलेगी। अब हम पंद्रह कंचों को तीन बच्चों में बराबर बांटते हैं, यानी हमारे पास पंद्रह कंचे हैं, यानी कांच के गोले हमारे पास है पंद्रह और तीन बच्चों में बांटने हैं, तो प्रत्येक बच्चे को कितने कितने मिलेंगे। तो पंद्रह में हमारे को तीन का भाग देना है, यानी पंद्रह भाग तीन, तो पांच दिया पंद्रह, यानी प्रत्येक बच्चे को पांच पांच मिल गए। इस प्रकार से भाग किया जा सकता है। अब हम देखते हैं अगले उदाहरण में छह सौ तिरसठ में सात का भाग देंगे। तो सबसे पहले हमने क्या किया, छह सौ तिरसठ में सात का पहाड़ा बोला तो पहला इकाई अंक सात है, सात में एक बार बोला सात एकम सात, और हमने सबसे पहले इकाई अंक सात के नीचे सात उतारा, सात में सात घटाया ज़ीरो बच गया। और उसके बाद में दो नंबर अंक पे है छह, हमने छह नीचे उतारा, छह में सात का भाग नहीं जाता है, और यदि भाग नहीं जाता है तो हम इसको भागफल में शून्य उतार दिया और हमने छह का छह नीचे लिख लिया और तीन नीचे उतार लिया, तिरसठ हो गया। अब हमने सात का पाड़ा नौ बार बोला, नौ सात तिरसठ होते हैं और तिरसठ उतार लिया और सब घटा लिया, यानी एक सौ नौ।
इस प्रकार हमें भाग आसानी से करने के कुछ विधियाँ हैं, उससे हम समझ के आगे करेंगे। अब हमें एक उदाहरण पाँच में लिखा है, छियासठ टमाटर को तीन टोकरियों में बराबर बांटना है। यानी हमारे पास टमाटर है, वो छियासठ है, तो उनको तीन टोकरियों में बराबर बांटने हैं, तीन भाग करने हैं उसके। तो ये हमें सीधा पता है कि तीन भाग करने तो हम तीन का भाग दें, तो हमने छियासठ में तीन का भाग देने का सोचा। हर टोकरी में कितने टमाटर आएँगे, यानी तीन का भाग दो बार गया, तीन दूनी छह, छह में से छह गया कुछ नहीं बचा, फिर हमने दूसरा छह नीचे उतार लिया, फिर तीन दूनी छह, यानी हर टोकरी में बाईस बाईस टमाटर आएँगे। अब हमें इस भाग के कुछ ध्यान देने योग्य बातें हैं। तो सबसे पहले शून्य में किसी संख्या का भाग देने पर शून्य ही प्राप्त होता है, यानी हम किसी भी संख्या का ज़ीरो में भाग देते हैं तो ज़ीरो ही आता है, शून्य ही आता है। किसी संख्या में एक का भाग देने पर वही संख्या प्राप्त होती है। जैसे हमने किसी भी संख्या में एक का भाग देंगे, चाहे पाँच में दो, चाहे आठ में दो, किसी भी संख्या में देंगे एक का भाग, तो वही संख्या प्राप्त होगी। इधर भाजक, भाज्य और भागफल और नीचे बची वो शेषफल। भाग की क्रिया में यदि शेषफल शून्य प्राप्त होता है तो भाग पूरा पूरा जाता है। ये हमें विशेषकर ध्यान रखने योग्य बातें है। अब हम देखते हैं गृह कार्य। ये प्रश्न छोटे छोटे हमको घर पे अपनी कॉपी में करने हैं और अगले दिन कक्षा में लाके जाँच करवाना है। तो हमें सत्यासी में छह का भाग देना है, ऐसे ही 210 में दो का भाग देना है और 525 में पाँच का भाग देना है, 403 में चार का भाग देना है और 612 में छह का भाग देना है, 900 में तीन का भाग देना है। इसी प्रकार ये सारे भाग हमें अपनी कॉपी में करके प्रयास करना है, सीखना है। और शेष जो इस प्रश्नावली के प्रश्न हैं वो हम अगले वीडियो में भाग दो में करेंगे। ये कुछ उदाहरण हैं, इनको आप हल करके अपनी कॉपी में लिखेंगे। धन्यवाद, नमस्कार, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।